गुरूर देवो महेश्वधा गुरूर साख्षात परंब्रम्भा तस्मेश्री गुरुवे नमभा दोस्तों हम लोग दो रत्न पहनते हैं रत्न के बारे मिने आपको बहुत सारे जानकारी दिया हैं और जो जानकारी बैची हैं तो हम आने वाले वीडियो में आपको पून रूप से सभी जानकारी देंगे रत्न को ये बात अच्छी तरह समझने हैं रत्न तभी हमको फल देते हैं जब रत्न को हम सही उंगली में धारण करें सही दिन धारण करें, सही धातु में धारण करें, सही समय धारण करें और पिटेग रत्म की एक जब संग्या होती है और उसका एक मंत्र होता है तो जितनी उसकी जब संग्या होगी और जो मंत्र होगा उससे जब हम जब संग्या पूर्ण कर लेते हैं तो वो रत्म हमको बहुत लाब देने रकता है तो रत्म जब भी दारों का है उसको विदिवत तरीके से ही दार रका रहें ऐसे आप किसी भी जोस्ताचार या किसी भी दुकान से जाकर रत्म लेकर नहीं पेने उसका कोई भी मतलब नहीं होता अगर इसका मतलब होता तो जो रत्नों का काम करते न उनके पास बहुत सारे रत्न होते हैं तो निश्चित उप्सवन को लाब देते यहां नहीं परन्तु ऐसा नहीं होता है आज हम आपको बुद्ध ग्रह का रत्न पन्ना किस समय धारा करना चाहिए इसके बारे में संपूर्ण जानकारी दे रहे हैं हम आपको यह जानकारी दे हैं उसके पहले हम आपचप रात्ना करेंगी कि आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बैल आइकोन को दबा लीजिए इससे आपको जो नोटिफिकेशन में हमारा जब भी वीडियो निकलेगा आपके पास तुरंट पहुंच जाता है कमेंट्स में रादे रादे ज़रूर लिखिए और वीडियो को अधिक शेयर करेंगे तो इससे और भी लोगों का लाब होगा अब हम जल्दी से जानने तो सबसे पहले महिने में 15 दिन सुक्ल पक्ष को होते हैं और 15 दिन किस पक्ष को होते हैं जिसे उजाला पाक और अंधेरा पाक भी कहते हैं सुक्ल पक्ष के बुद्धवार को किसी भी बुद्धवार को सुकल पक्ष के बुद्धवार को बुद्ध गिर्य का रत्न पन्ना अगर हम सुभे के समय धारण करते हैं सुर उगने के तीन गंटे के अंदर तो निश्चित रूप से वो रत्न हमको जादलाब देता है जब भी हम बुद्ध गिर्य का रत्न पन्ना धारण करें धारण करने से पहले अगर हो सके तो घर के आसपास कोई गलेश मंदिरो तो गलेश जी को दूबभास दूरवांकुर जो कि बुद्धवार को नहीं तोड़नी है ध्यान रखना है आपने मंगलवार को पहले से लिए विए तोड़ी विए उसको आप फ्रेज में रख दें तो बुद्धवार को गलेश जी को दूबभास चलाईए दूरवा चलाईए और साथ में मोदक परसात के रूप में चलाईए इससे आपका जो रत्न है जो अंगूटी के रूप में है साथ मैं उसको आप गलेश जी को अर्पित करके सबसे छोटी वालियूंगली में है जिसको हम कनिश्का भी कहते हैं इसमें आप धार्ण कर लेंगे तो निश्चत रूप से आपको पन्ना बहुत जादा लाब देगा इसके साथ महीने में लगबग एक बार पुष्य नक्षत्र आता है तो पन्ना को आप पुष्य नक्षत्र में भी धार्ण कर सकते हैं वो भी उतना ही फल्दाई होता है जितना सुक्लपक्ष के बद्वार को हम धार्ण करते हैं तो दोस्तों आज हमने आपको पन्ना किस समय धार्ण करना चाहिए इस बारे में जानकारी थी हमारा जो अगला वीडियो है वो पन्ना किस मंत्र से वो मंत्र की जब शंक्या कितनी होगी वा किस माला से वो जब शंक्याम को करनी है इस बारे में हम आपको सम्पूर्ण जानकारी देंगे तब तक आप हमारे सिंग बने रहे हैं तब तक के लिए रादे रादे जय हैं